Hello friends, welcome to my channel. Amplification of chordates में हमने दो वीडियोस अब तक देखे, जो कि origin ऑफ कॉर्डेट्स और एयर ब्लेडर के बारे में देखा। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है origin and ancestry of amphibia. तो जैसे कॉर्डेट्स के origin को समझने के लिए हमने अलग अलग थियरीज देखी थी, राइट। जो साइंटिस्ट ने अलग अलग पांच थियरीज के बारे में जो दिया था उनके बारे में हमने बेसिकली देखा था। अब एम्फीबियंस, उसके बाद रेप्टाइल्स, एव्स एंड मैमल्स जो है, तो उनका हम ये तो जानते हैं कि वो एक दूसरे में से इवोल्यूट हुए हैं, राइट। लेकिन एक्चुअल किस ग्रुप में से वो इवोल्यूट हुए हैं इसके बारे में हम थोड़ा डीपली समझेंगे। जैसे कि एम्फीबियन है तो हम जानते हैं कि हमारे मैमलियंस की भी बात करें तो हमारे जो एंसेस्टर है वो पाइसिस है, तो पाइसिस में से उनके बाद आने वाला जो क्लास है वो amphibia है। तो amphibia उनमें से इवोल्यूट हुआ है, राइट। दोनों के जो कैरेक्टर्स है वो मिलते जुलते हैं। लेकिन जैसे हमने पाइसिस का क्लासिफिकेशन देखा तो वो कैसा है, बहुत ही ब्रॉड क्लासिफिकेशन है, बहुत सारे ग्रुप है। तो अब उनमें से किस ग्रुप में से amphibia इवोल्यूट हुए हैं, ये तो नहीं है कि कोई भी फिशेस में से वो डायरेक्टली इवोल्यूट हुए होंगे, राइट। तो किस ग्रुप में से पर्टिकुलरली एम्फीबियन का origin हुआ है, इवोल्यूशन हुआ है, या और फिर उसके बारे में आगे देखें तो एम्फीबियन को क्या ऐसी ज़रूरत रही होगी कि वो पानी से ज़मीन पर आए, उनको ज़मीन पर आए रहने के लिए, तो उस हैबिटेट में आने के लिए उनमें क्या-क्या चेंजेस हुए, क्या उनके अंदर एडेप्टेशन देखने को मिले, क्या इवोल्यूशन हुआ, राइट। तो वो सब हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें कि जो एम्फीबियंस है उनके फॉसिल्स मिले होंगे, राइट। तो उनको कैरेक्टरिस्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स जो है उनको पाइसिस के साथ मैच किया है साइंटिस्ट ने, और उनके ऊपर से फिर इवोल्यूशन के जो एंसेस्टर है एम्फीबियन के, उनको फाइंड आउट करने की ट्राई की। तो इनके जो फॉसिल्स मिले हैं एम्फीबियन के, उन्हें लैब्रिंथोडोंटिया के नाम से जाना जाता है। यह नाम इन्हें क्यों दिया है, तो इनके फॉसिल्स की एक कैरेक्टरिस्टिक है कि जो उनका टीथ है उसको उस पर डेंटाइन का कवर देखने को मिलता है। सो इस डेंटाइन के कवर की वजह से इस जो फॉसिल्स मिले हैं एम्फीबियंस के, उन्हें क्या कहा जाता है, लैब्रिंथोडोंटिया। तो ये जो एम्फीबियन है वो probably originated 300 million year ago during Devonian period, right. Devonian period के टाइम पर ये जो एम्फीबियंस थे वो ओरिजिनेट हुए थे and flourish through Carboniferous and Permian period. और कार्बोनिफेरस एंड जो पर्मियन पीरियड था, इन इस टाइम के पीरियड में इनका काफ़ी फ्लोरिश हुआ था, यानी कि बहुत ही एक्सपांड हुआ था। और फिर जो ये एक्सटिंक्ट हो चुके एम्फीबियन है वो ट्रायसिक पीरियड में एक्सटिंक्ट हो चुके, और उसके बाद जो मॉडर्न एम्फीबियंस है वो हमें हाल में भी देखने को मिलते हैं। सो, इनके जो फॉसिल्स मिले हैं उन पर से उनका जो फिगर या डायग्राम अगर बनाने की डायग्रामेटिकली हम समझने की कोशिश करें तो वो कुछ इस तरह से पाए जाते थे। अब जैसे कि हम जानते हैं, हमने बात की कि पाइसियन में से उनकी एंसेस्टरी हुई है, ये हमने कहा, तो किस तरह से, तो it is universally accepted that amphibian amphibians have originated from fishes, right. ये तो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है कि एम्फीबियंस फिशेस में से ओरिजिनेट हुए हैं। Resemblance of amphibia to fish is seen in most system of the body. इनके बहुत बॉडी के सिस्टम्स पार्ट्स बहुत से ऐसे हैं जो क्या है एक दूसरे से सिमिलरिटी रखते हैं। Both are cold blooded, both respire by gills early in life, in some cases throughout the life, right. जैसे कि हम जानते हैं कि दोनों ही क्या है, कोल्ड ब्लडेड है, साथ ही दोनों गिल्स के साथ गिल्स थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं। एम्फीबियन की अगर हम बात करें तो उनके डेवलपमेंट का जो अर्ली स्टेजेस है वो पानी में होता है, तो वहाँ पर वो रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, गिल्स थ्रू, राइट। और कुछ केसेस में ऐसा भी पाया जाता है कि थ्रू आउट द लाइफ कुछ एम्फीबियन ऐसे हैं जो पानी में ही रहते हैं, तो वो गिल्स के थ्रू ही रेस्पिरेशन करते हैं। Both have air bladders serving as lungs. Like fishes, aquatic amphibians have canal system also to prevent desiccation in air. Both usually lay eggs in water where larval development usually contains, continues. So, उसके बाद हम बात करें कि जैसे हमने आगे कहा कि डेवोनियन पीरियड में क्या हुआ था, इनका Origin हुआ था, राइट। तो ये हमें कैसे पता चला, इनके जो फॉसिल्स मिले हैं जिसे हम लेब्रिंथोडोंटिया कहते हैं, उन पर से हमने, अ, उनके फॉसिल्स पर से अनुमान लगाया गया है कि वो कब ओरिजिनेट हुए हैं, डेवोनियन पीरियड में, है। तो डेवोनियन पीरियड में फिशेस के भी ग्रुप पाए जाते थे, तो कौन से है वो, एक्टिनोप्टेरिजी, डिप्नोई एंड क्रॉसोप्टेरिजी। ये अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक वाली अलग-अलग जो ग्रुप के फिशेस है वो डेवोनियन पीरियड में पाई जाती थी। तो अब इन तीन में से पर्टिकुलरली किस ग्रुप में से amphibia इवोल्यूट हुए हैं, Origin हुए हैं, वो हम देखेंगे। So, which of these group give rise to the first amphibians? Actinopterygii are far off the main course of tetrapod evolution because of many specialization. Right? Tetrapod या मतलब amphibians की बात करें, वो फर्स्ट टेट्रापोड क्लास था, राइट? तो टेट्रापोड जो है उनका evolution हुआ उसके, अ, या उनके जो एंसेस्टर की हम बात करें तो एंसेस्टर होने के लिए एक्टिनोप्टेरिजी कैसे है, बहुत ही स्पेशलाइज्ड कैरेक्टर है उनमें। सो एक्टिनोप्टेरिजी एंसेस्टर होने की बात एक्सेप्ट नहीं है। उसके बाद डिप्नोई की बात करें तो शुरुआत में ये माना जाता था कि डिप्नोई में जैसे एयर ब्लेडर फंक्शनिंग है तो और वो पा-, सरफेस पर आकर के, अ, एज अ एयर ब्लेडर जो है वो एज अ लंग्स फंक्शन करते हैं। तो शुरुआत में ये माना जाता था कि डिप्नोई में से क्या हुए हैं, एम्फीबियंस जो है वो इवोल्यूट हुए हैं। लेकिन, अ, अ, बाद में उनका जो एनाटॉमी एंड एम्ब्रियोलॉजी है, राइट, वो सेम सेम क्लोजली रिजेंबल्स है। लेकिन फिर क्या हुआ, but they have also been too specialised to be considered as ancestral to amphibian. लेकिन उनमें भी कुछ ऐसे स्पेशल कैरेक्टर्स है जो एम्फीबियन के एंसेस्टर होने के लिए, अ, ज़्यादा स्पेशलाइज्ड है। पर्टिकुलरली सबसे इंपॉर्टेंट हम बात करें तो उनका स्केलेटन, तो उनके फिन्स का जो स्केलेटन है वह, अ, प्रिमिटिव टेट्रापॉड से मिलता जुलता नहीं है, राइट। प्रिमिटिव टेट्रापॉड में जो fore limbs and hind limbs बने हैं तो प्रॉबेबली, अ, वो फिन्स के अंदर से ही इवोल्यूट हुए होंगे। तो फिन्स में ऐसा तो कुछ स्ट्रक्चर होना चाहिए ना कि जिनमें से वो Origin हो सके, अ, fore limbs and hind limbs, तो वो स्ट्रक्चर डिप्नोई में नहीं पाया जाता। Thus, the older view that Dipnoi give rise to amphibians is no longer held. Their similarity probably resulted due to convergent evolution.
On the other hand, it is now believed that the earliest amphibian arise from the primitive Crossopterygian fishes, right? तो फिर उसके बाद प्रूव क्या हुआ कि जो क्रॉसोप्टेरिजियन फिशेस है उनके ग्रुप में से एम्फीबियंस जो है वो इवोल्यूट हुए हैं, Origin हुए हैं। तो उनमें क्या क्या सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती है वो हम देखें। They show extensive morphological similarities with early amphibians और लेब्रिंथोडॉन्ट्स, यानी कि जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं जिन्हें हम लेब्रिंथोडॉन्ट्स कहते हैं, उनके साथ बहुत सी उनकी सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती है। जैसे कि pentadactyl limbs of amphibian is suppose to have arise from the crossopterygian fin lobes. अब क्रॉसोप्टेरिजियन ऐसा ग्रुप है कि जिनमें जो फिन्स थी, राइट, जैसे हम जानते हैं कि फिन्स जो होती है वो दो टाइप का उनमें स्ट्रक्चर पाया जाता है, राइट, कि कुछ फिशेस कैसी है कि जिनकी फिन्स जो होती है उनमें फिन रेस पाई जाती है, राइट, फिन्स को सपोर्ट देने के लिए। जबकि कुछ फिशेस के ग्रुप में क्या पाया जाता है, फिन लोब्ड होती है, यानी कि उनके अंदर बॉन्स के बने हुए लोब्स होते हैं जो फिन को सपोर्ट करते हैं, राइट। तो यहाँ पर जो क्रॉसोप्टेरिजियन है वो कैसी है, फिन लोब्ड फिशेस है। तो प्रॉबेबली क्या हुआ होगा कि फिन लोब्ड फिशेस जो है, राइट, उनमें से फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि ये जो एम्फीबियंस के fore limbs and hind limbs है वो इवोल्यूट हुए, राइट। फोटोग्राफ्स पर से क्लियरली आइडिया आएगा। Their skulls and jaws are similar and can be equated bone by bone. और उनका स्कल एंड जोस का इतना सिमिलरिटी था कि उनको हम बॉन टू बॉन सिमिलर कर सकते हैं, उनको इक्वालिटी जो है वो प्रूव कर सकते हैं। Both were predators armed with sharp strong teeth. Position of external and internal nares is also similar. Air bladders were used as lungs during short migration from pond to pond. Ichthyostega, a primitive labyrinthodont fossil. Ichthyostega जो है यानी कि लेब्रिंथोडोंट मतलब कि फॉसिल्स जो मिले थे उनका वेल नोन एग्जाम्पल है जो ग्रीनलैंड में पाया जाता था। Has both crossopterygian and amphibian characteristic and represent transitional stage, right. तो इस फॉसिल्स पर से क्या प्रूव हो सकता है, दोनों की क्या थे, एम्फीबियन एंड क्रॉसोप्टेरिजियन के कैरेक्टरिस्टिक उनमें पाई जाती थी इक्थियोस्टेगा में। तो उस पर से जो एम्फीबियन का इवोल्यूशन है सो क्रॉसोप्टेरिजियन में से हुआ होगा, यह प्रूव होता है। तो यहाँ पर हम उसका मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर भी देखें तो किस तरह से उनमें fore limbs and hind limbs present है, राइट। ये इक्थियोस्टेगा की फिगर है। तो इनमें हम देखें कि उनका जो मॉर्फोलॉजी एक्सटर्नल उनका फीचर्स देखें तो आगे से माउथ रीजन किस तरह से है, फिशेस के साथ सिमिलर होता है, राइट। जबकि बाकी का जो रीजन है यानी कि fore limbs and hind limbs present है तो वो किससे सिमिलर है, एम्फीबियन से। यहाँ हम उसका स्कल भी जो है उनका जो फॉसिल्स मिले हैं तो उस पर से देखें तो उनकी जो fore limbs and hind limbs है तो वो किस तरह से ओरिजिनेट हुए हैं, तो जैसे हम फिन लोब्ड फिशेस में उनकी कैरेक्टरिस्टिक उनका स्ट्रक्चर जो पाया जाता है तो इसी तरह से इनमें क्या है, फोर लिम्स जो थे वो उनकी फोर लिम्स का जो स्ट्रक्चर था वो पाया जाता है। सो, इस पर से यह प्रूव हुआ। अब जो ये वाटर से लैंड पर आए जो एम्फीबियंस, तो उनके क्या कोजेस थे, क्यों वो पानी पर से ज़मीन पर आने लगे। What was the need for early Crossopterygian to leave their aquatic habitat to come on land with unknown possibilities, right. यानी कि अब तक हमने जितने भी एनिमल्स का ग्रुप है वो कहाँ रहता था, पानी में। तो ऐसी क्या नीड्स थी कि जिसके लिए क्रॉसोप्टेरिजियन में से ही अब तो ये हो गया प्रूव, हमने देखा कि उनमें से एम्फीबियन इवोल्यूट हुए। तो क्रॉसोप्टेरिजियन को क्या ऐसे नीड्स रही होगी कि उनको अपना एक्वाटिक हैबिटेट छोड़ करके ज़मीन पर आना पड़ा। तो according to one view Devonian was a period of seasonal droughts. तो एक व्यू पर से यानी कि एक थियरी पर से यह माना जाता है कि डेवोनियन पीरियड जो था तब सीजनल ड्रॉट ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी कि पानी की कमी ज़्यादा रहती थी तब। Certain Crossopterygian had sufficiently developed lobe fins to move over land to ponds containing water, right. तो क्या हुआ होगा कि कुछ क्रॉसोप्टेरिजियन में धीरे धीरे वो जो लोब्ड फिन्स थी उनके थ्रू लोकोमोशन करके वो ऐसी ज़मीन पर आने लगे जहाँ पानी था, राइट। तो वो धीरे धीरे इस वजह से एक ये रीज़न था कि सीजनल ड्रॉट्स की वजह से उन्हें अपना हैबिटेट छोड़ना पड़ा। Periodic escapes result in conversion of their lobe fins into pentadactyl tetrapod limbs. और फिर धीरे धीरे पीरियड जैसे जैसे पास होता गया, जैसे जैसे टाइम पास हुआ, तो उनकी वजह से क्या हुआ कि ये जो फिन लोब थी उनमें से टेट्रापोड लिम्स कन्वर्ट हुए। Another view contrast between aquatic and terrestrial habitats during Devonian. एक और व्यू पर से क्या बताया जाता है कि compare to water land had more oxygen in air, food, cover, shelter and breeding places, right. क्योंकि तब सारा जो था वो कहाँ रहता था, पानी में, एनिमल ग्रुप जो था वो, राइट। तो ज़मीन क्या थी, ज़मीन पर जो प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, जो फूड था, यानी कि जो हर्बीवोर्स थे उनके लिए तो फूड ज़मीन पर ज़्यादा अवेलेबल था, ऑक्सीजन भी as compare to water air में ज़्यादा अवेलेबल था, उन्हें शेल्टर मिलता था। तो कुछ क्रॉसोप्टेरिजियन को शायद प्रीडेटर्स की वजह से अपना एक्वाटिक हैबिटेट छोड़कर ज़मीन पर आना पड़ा होगा, ये अनदर जो व्यू था उस पर से माना जाता है। On the other hand land had less impurities and less predators, right. तो ये सब पॉसिबिलिटी की वजह से वो अपना एक्वाटिक हैबिटेट छोड़कर ज़मीन पर आने लगे। अब ज़मीन पर आए तो उनमें कुछ एडेप्टेशन भी देखने को मिलते हैं, यानी कि अपना पूरा एक्वाटिक हैबिटेट छोड़कर वो ज़मीन पर रहने लगे तो उनमें बहुत सारे फीचर्स, बहुत सारे कैरेक्टर्स और बहुत सारे स्ट्रक्चरल जो इवोल्यूशन था वो हुआ। तो the transition from water to land was gradual. Amphibia being the lowest and earliest tetrapods are not fully adapted to a terrestrial life like reptiles, right? Fully adapted कौन है, रेप्टाइल्स है कि उनमें ज़मीन पर रहने के लिए बहुत सारे एडेप्टेशन देखने को मिलते हैं। ये शुरुआत के थे लोएस्ट एम्फीबियंस, मीन्स के एम्फीबियंस जो है वो लोएस्ट एंड अर्लीस्ट टेट्रापोड्स है, तो उनमें एडेप्टेशन था लेकिन बहुत हाईली डेवलप नहीं थे, right. So transition from water to land involve important changes in almost every system of the body. उनके बहुत सारे बॉडी सिस्टम्स में क्या देखने को मिला, evolution. Some striking modification acquired by amphibious amphibian over the ancestral aquatic fishes may be summarised as follow. तो हम देखिए उसे स्टेप बाय स्टेप। तो फर्स्ट उनका लोकोमोशन चेंज हुआ, तो streamline body retain for swimming, right. उनका स्ट्रीमलाइन बॉडी क्यों था? स्विमिंग के लिए। तो हमने इक्थियोस्टेगा का फोटोग्राफ देखा कि उनमें शुरुआत में ऐसा ही देखने को मिलता था, राइट। धीरे धीरे वो क्या होगा, चेंज होगा। Limbs develop in place of paired fins, और लिम्ब तो ऑब्वियसली जो लोब्ड फिन फिशेस थी उनके जगह पर धीरे धीरे क्या हुआ, तो fore limbs and hind limbs बनने लगे। स्केलेटन, तो उनका वर्टिब्रल कॉलम जो था वो मोर रिजिड यानी कि ज़्यादा मजबूताई से जुड़ा हुआ उनका स्ट्रक्चर पाया जाता था। उसके बाद pectoral girdle lost connection with skull, pelvic girdle attach to the vertebral column and two half firmly united. यानी कि पेल्विक गर्डल में सब क्या बन रहे थे, हिंड लिम्स और फोर लिम्स मीन्स के जो बने थे, तो उसकी वजह से क्या हुआ, पेक्टोरल गर्डल जो थी उनका कनेक्शन स्कल से अलग होकर और पेल्विक का गर्डल का भी अलग होकर कहाँ किसके साथ जुड़ गया, वर्टिब्रल कॉलम के साथ। सो मोर रिजिड, मोर वो लोग बहुत ही मजबूताई से fore limbs and hind limbs का जो था कनेक्शन वो हुआ। मसल्स तो ज़्यादा मसल्स स्ट्रॉन्गर हुए क्योंकि उन्हें क्या करना था, पानी पर से ज़मीन पर आए तो लोकोमोशन के लिए ज़्यादा अफर्ट लगेगा, तो इस वजह से उनके मसल्स जो है वो कैसे हुए, स्ट्रॉन्गर हुए। रेस्पिरेशन तो ऑब्वियसली पानी में थे तो वो गिल्स थ्रू रेस्पिरेशन करते थे, धीरे धीरे वो किसके थ्रू करने लगे, लंग्स थ्रू, और एक्सचेंज जो था गैशियस एक्सचेंज वो एयर के में होना, एयर में जो प्रेजेंट ऑक्सीजन है वो लेने लगे। Cutaneous respiration supplements pulmonary respiration, यानी कि कुछ में क्या पाया जाता था तो ये जो उनकी स्किन होती थी उनके थ्रू भी वो क्या करते थे, रेस्पायर करते थे। Circulatory system change occur to provide for respiration by lungs and skin, तो वो भी अकॉर्डिंगली चेंज हुआ। जैसे कि हम जानते हैं कि फिशेस में जो हार्ट होता है तो वो टू चैम्बर हार्ट होता है, राइट, जबकि एम्फीबियंस जो है उनमें थ्री चैम्बर हार्ट पाया जाता है। सो, इस तरह से उनमें भी डिफ्रेंसिएशन देखने को मिला। एग्स एंड डेवलपमेंट, तो एग्स तो जो थे वो स्मॉल एंड अभी भी पानी में ही वो रखते थे। इसमें यह रीज़न रहा होगा कि उनको जो रिप्रोडक्शन के लिए, रिप्रोडक्शन के टाइम पे जो फेवरेबल कंडीशन मिलनी चाहिए वो उन्हें एक्वाटिक रीजन में ही मिलती थी। सो अभी भी मॉडर्न जो है वो भी कहाँ रखते हैं, एग्स अपने जो होते हैं वो पानी में ही ले करते हैं। डेवलपमेंटल स्टेजेस जो है वो अर्ली कैसा रखता है, फिशेस जैसा ही होता है। सेंसरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो addition of middle ear containing a bone for transmitting sound vibrations from tympanum to inner ear, यानी कि मिडल ईयर में एक एक्स्ट्रा बॉन का एडिशन हुआ कि जो क्या करता था, साउंड वाइब्रेशंस को टिम्पेनम से इनर ईयर तक ट्रांसमिट करता था, यानी कि इनका ऑडिशन एडिशन जो है, ऑडिशन सुनने की जो उनकी क्षमता थी वो ज़्यादा पावरफुल हुई। स्किन की बात करें तो skin transform to support terrestrial life to resist desiccation, यानी कि उनकी जो स्किन थी वो ज़मीन पर रहने के लिए और डेसिकेशन यानी कि ड्राई कंडीशन से बचने के लिए उस तरह से क्या हुई, इवोल्यूट हुई।
राइट तो ये सब क्या थे? इनके अंदर जो इवोल्यूशन में स्ट्रक्चरल फीचर्स में जो भी डिफ्रेंशिएशन हुआ वो है। तो इस तरह से एम्फीबियंस जो है वो क्रॉसोप्टेरिजियन में से इवोल्यूट हुए हैं, यह प्रूव होता है। और उनके अंदर जो भी मतलब कि उन्हें ज़मीन पर आने के लिए क्या नीड्स रही होगी, तो उसके लिए दो थियरीज है जो हमने देखी कि अकॉर्डिंग टू वन व्यू क्या है कि उन्हें डेवोनियन पीरियड में जो सीजनल ड्रॉट्स था उसके, उससे बचने के लिए वो ज़मीन पर आने लगे। और अनदर व्यू यह प्रूव करता है कि उनमें वाटर, सॉरी ऑक्सीजन जो है वो ज़मीन पर ज़्यादा अवेलेबल था, फूड, कवर, शेल्टर, प्रीडेटर्स कम थे, इस वजह से वो ज़मीन पर धीरे धीरे आने लगे। और एम्फीबियंस लाइफ के लिए जो भी एडेप्टेशन था वो इस तरह से हमने स्टेप बाय स्टेप देखा कि उनका locomotion, skeleton, circulatory system, sensory system, इन सब में भी क्या हुआ, डिफ्रेंशिएशन हुआ और इवोल्यूशन हुआ, राइट। तो इस तरह से जो फर्स्ट टेट्रापोड्स थे वो फिशेस के क्रॉसोप्टेरिजियन ग्रुप से इवोल्यूट हुए, राइट। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है और समझ में आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। Thank you so much.